वेल्सपन इंडिया इस कंपनी के बारे में वेल्सपन इंडिया इसने आज अपने बॉर्ड फ मीटिंग में एक बाइबैक डिकलेर किया है डिविडेंड का भी डिकलेरेशन आया है रेजल्ट का भी डिकलेर किया है लेकिन मुझे लगा कि थोड़ा सा बाइबैक को मैं फोकस buyback हो रहा है जैसा कि आपने flyer पर अलरी आपने देखा है मैंने mention किया 30% discount किये मैंने क्यों mention किया उसके बारे में reason देखेंगे और सबसे ज्यादा important चीज यह देखेंगे कि कब तक आप share को hold करना है या फिर कब तक आपको share को buy करना है so that you actually get entitled for this buyback and you can participate in the buyback so these are the two things and finally दोस्तों सबसे important question हर एक video में हर एक video में लोग comment में यह पूछते हैं कि sir मेरे पास इतने shares है मुझे कितने shares मिलेगे तो यह बहुत common question है कि कितने shares होने पर आप eligible होगे तो मैं आपको simple calculation भी बता दूँगा जो कि video के end में है तो video के end में last तक जरूर बने रहे हैं तब ही जाके आपको पूरा का पूरा details पता चलेगा सबसे पहले दोस्तों अगर आप screen पर देख पा रहे हो जैसा मैं दिखा रहा हूँ यहां पर जो buyback date है दो तिन चीज़े मैंने circle की रखी है तो सबसे पहला जो point है that is buyback price that is declared as 120 rupees 120 रुपी अगर पहला screen की हम बात करें मैंने कहा था आपको 30% का discount मिल रहा है दोस्तों मैंने यह इसलिए mention किया था because आज के date पे अगर आप देखो जिस price पे यह market closing दिया that is somewhere around 97-98 rupees आपको screen पे दिख रहा है price तो आप 97 rupees के price में अगर कोई stock closing दे रहा है उसके साथ में आप approximately अगर आप consider करो in fact trade होने के बाद में market hours जब close हुआ है final settlement में it's 100 rupees तो 100 rupees के साथ में अगर आप compare करो कि 120 रुपया आपको जो वहां margin मिल रहा है that exactly is how much आप calculate करोगे तो that is approximately 30% तो अभी तो वह 100 rupees पे बंद हुआ है I was considering the last day's price जो previous day का closing price that was somewhere around 90 rupees तो जब declare होने वाला था आज के date पे तो उससे सबसे 30% अभी क्योंकि यह news आ गया है market बंद होते होते almost 7-8% वह grow कर गया तो जिसके चलते अभी आपको यह 20-25% नजर आ रहा है which is also not that bad उसके अलावा जो दूसरा चीज में हाइलाइट किया है 200 crore so basically the buyback amount just amount का share company वापस ले रही है आप से that is worth 200 crore and last but not the least that percentage वह जो 6.36 percent है total company के जितने shares है वह company वापस आप से ले रही है buyback is always considered positive क्योंकि company को कही नहीं लगता है कि the share price at which the company is trading at the market is undervalued that's why company always tries to buy the shares back and gives you a premium आपको एक मुनाफ़ा company देते हैं तो आपको पस अगर 100 shares रखे हुए company आपस वापस ले रही है तो market price अभी 100 का है company आपको 120 ओपर कर रही है तो 20 रुपया आपको per share company extra दे रही है उसके बदले में company आपस शेयर वापस ले रही है अभी दोस्तों आप पूछोगे कि यह कब तक hold करना है तो दोस्तों record date आभी आप जासा कि screen पर आप देख पारे हो record date जो company ने तै किया that is 26th of May तो आने वाले हफते 26th of May यहाँ पर record date डेक्लेर किया गया अब record date का क्या significance है obviously कोई भी corporate action होता है company को एक date ताय करना होता है on that date company decides who are all shareholders before that date are eligible for that corporate action तो अगर आपको 26th May जो record date है तब तक आपको eligible होना है तो आपको यह चीज़ करना है कि 26 तारीक तक share आपके पास होने चाहिए अगर आपके पास already है आपको hold करना है अगर आपके पास नहीं है तो आपको उससे पहले buy करना है लेकिन obviously आप एक दिन पहले buy करोगे तो नहीं होगा क्योंकि SEBI का जो settlement है वो T plus 2 का settlement है तो at least 2 दिन पहले आपको shares buy करने होगे settlement के टाइम पर 26 तारीक आपके DMAT account में आ जाएंगे and then you will be eligible for buyback तो दोस्तों यह तो समझ में आपको आ गया कि कौन eligible है कब तक hold करना है अब next जो calculation है सबसे important calculation वो आपको यह देखना है कि कितना share आपका buyback हो सकता है तो दोस्तों अगर आप screen पर देख पार हो अगर आप 200 क्रोर को 120 से डिवाइट करोगे तो number of shares eligible for buyback is coming at 1.67 crore तो 1.67 crore shares company buyback कर रही है अभी कोई भी corporate action में जो retail investors होते हैं आप मेरे जैसे जो investors हैं जो की 2 lakh से कम invest करते हैं company में उनके लिए 15% reserved होता है as per sebi rule तो reserve for retail का percentage है वो जैसे कि मैंने बता है 15% तो उस हिसाब से आपको निकालना है उसका 15% तो अगर 1.67 crore shares total है जो की buyback हो रहे हैं तो उसका 15% है उसको आप अगर calculate करोगे तो that comes down to 0.25 तो 0.25 in lakhs तो 25 lakh shares तो 25 lakh shares reserved है आप मेरे जैसे जो shareholder है उनके पास अभी आप क्या करोगे आपको सबसे पहले जाना है BSC के website पे company का जो shareholding pattern है उसको आपको open करना है वहाँ से आपको एक count है वो मिल जाएगा जहां से आप देख सकते हो कितने लोग है जो 2 lakh से कम का investment करके बैठे हुए तो आज जब मैं video बना रहा हूँ आज के date पे हमारे पास जो data है that is 6.11 crore जासे आप screen पे देख पारे हो तो 6 crore ऐसे लोग है जिनका share है company के पास और जिनके जो holding है वो number of shares जो total है वो company के account में 2 lakh से कम का है तो अब इस simple आपको divide करना है ratio निकालने के लिए तो अगर आप 0.25 को 6.11 से divide करोगे it comes down to 0.0409 इसको percentage में यह obviously है इसको 100 से multiply करोगे तो per 100 आपका निकल के आएगा क्योंकि percentage fraction में हमको share तो मिलते नहीं है तो आप अगर इसका percentage निकालोगे it comes down to 4.09 which is approximately 4 तो इसका मतलब क्या है दोस्तो अगर आपके पास 100 shares है तो जो number of shares आपका eligibility है that will come down to somewhere else 4 और अगर आपके पास 500 share है आपके 20 share buyback होंगे अगर आपके 1000 share है तो आपके 40 share buyback होंगे so this is the proportion this is the ratio that I wanted to explain so simple है कितने share company buyback करी है उसका 15% retail के लिए reserved है आपको मिल गया कितने share आपके रिजर्व रखे हुए total buyback में आपको अभी देखना है कि company के account में कितने लोग है जो कि retail category में आते हैं उसका डिवाइट करी आपको proportion मिल जागा तो बहुत easy calculation है तो दोस्तों उमीद करता हूं कि content पसंद आया और जो भी information देना था कि record date है किया कितने buyback हो रहे है कब हो रहे है कब तक hold करना है कितने आपके हो सकते हैं सारे चीज़े मैं cover कि मुझे नहीं लगता इससे जादा crisp information आपको एक वीडियो में और कहीं मिलेगा अगर ऐसा information चाहिए तो वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स को चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि कोई भी वीडियो में अप्लोड करूं तुरंत fraction of second के अंदर में आपको notification मिल जा आते हो मेरे personal trades को follow करने के लिए कॉंसे शेयर में buy sell कर रहा हूं क्या hold कर रहा हूं क्या investment कर रहा हूं आप मुझे WhatsApp में मुझे पिंग कर सकते हो आगे की instruction मैं आपको फॉलू कर दो थैंक यू सो मच वीडियो में बने रहने के लिए मैं बहुत जाला आजी दोता हूं एक नया content लेकर